हेलो फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है क्लास टेंथ की एसएसटी का chapter number seventeen money and financial system. इससे पहले हमने देखा है कि मनी क्या है, मनी के क्या फंक्शन है, मनी किस प्रकार से डेवलपमेंट हुई है, पहले कौन कौन से सिस्टम चलते थे जब मनी नहीं थी तो barter system, metallic currency, paper currency आई अब धीरे धीरे। इससे पहले हमने देखा है कि क्या कॉमर्शियल बैंक क्या है, व्यवसायिक बैंक, उनके क्या फंक्शन है, उसमें कौन कौन से अकाउंट्स होते हैं, saving account, credit account, current account, sorry current account, ये किस किस टाइप के अकाउंट होते हैं वो हमने देखे हैं। तो और जो फंक्शन देखे हैं कॉमर्शियल बैंक के। अब देखेंगे कि non institutional sources of money. Bank क्या है, बैंक कौन, बैंक किसमें आता है, जो इंस्टीट्यूशनल सोर्स होते हैं वो आता है बैंक, उसमें आता है बैंक, ठीक है। तो नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स में क्या आता है कि जो Local bankers और मनी लेंडर्स होते हैं। यदि आपको पैसे की ज़रूरत है, मनी, तो आप कहाँ कहाँ से ला सकते हो, तो इंस्टीट्यूशनल सोर्स से, और जो नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स है इनसे आप पैसा ला सकते हो। तो इंस्टीट्यूशनल में बैंक आ जाएंगे और जो नॉन इंस्टीट्यूशनल है इसमें आ जाएंगे Local bankers और जो मनी लेंडर्स वो किस में आ जाएंगे, जो नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स है। तो आप दो जगह से पैसा ला सकते हो। इनमें क्या डिफरेंट है, तो इंस्टीट्यूशनल सोर्स में क्या आते हैं, बैंक आते हैं, और नॉन इंस्टीट्यूशनल में लोकल बैंकर और Money lender. इनका पेपर वर्क बहुत होता है इंस्टीट्यूशनल का, नॉन इंस्टीट्यूशनल का जो है वो पेपर वर्क बिल्कुल कम होता है या नहीं भी होता है। ये कुछ ज्वेलरी वगैरह कुछ है जो गिरवी रखते हैं, ये नहीं रखते हैं। और ये बहुत टाइम लेता है ये प्रोसेस, बट ये प्रोसेस जो है वो टाइम बिल्कुल नहीं लेता है। चलिए देखते हैं Local bankers. Local bankers क्या है? Local bankers are दस प्राइवेट फर्म्स और person who work as bank. ये एक ऐसे Local bankers ऐसे प्राइवेट फर्म्स जो हैं, ऐसे प्राइवेट फर्म्स है, मतलब संस्थाएं हैं जो कि बैंक की तरह काम करती है। बैंक है नहीं पर बैंक की तरह काम करती है। Before the establishment of modern banks, entire banking operative operations were conducted by the local bankers. जब पहले बैंक्स जो मॉडर्न बैंक्स जो है वो स्टेबलाइज नहीं हुए थे, उससे पहले का जो एंटायर बैंकिंग सिस्टम ऑपरेशन जो था वो कंडक्ट किया जाता था Local bankers के द्वारा, जबकि पहले बैंक नहीं थे। उससे पहले important sources of non traditional credit, इनका जो, जो इम्पोर्टेंट सोर्स जो होता है वो क्या होता है, नॉन ट्रेडिशनल क्रेडिट। और अब हम देखेंगे कि इनके जो क्या फंक्शन होते हैं, जो लोकल बैंकर जो होते हैं ना, उनके क्या फंक्शन है।
तो accepting the deposit by people, ये जो है वो पैसा एक्सेप्ट करते हैं। Mortgaging various type of property of borrower and providing loan, ये जो होते हैं किसी की, किसी भी Borrower से जिसको पैसे की ज़रूरत है उससे प्रॉपर्टी के कागज़ वगैरह लेंगे, गहने लेंगे, कुछ लेंगे, तब जाके लोन जो है वो प्रोवाइड करवाएंगे। Trans transferring money from one place to another place, ये जो है वो मनी ट्रांसफ़र करते हैं एक प्लेस से दूसरी प्लेस तक। To run their own business along with banking work, ये जो है अपना बिजनेस भी रन करते हैं साथ बैंकिंग वर्क के साथ में अपना भी प्रॉफिट कमाते हैं। Doing transaction with small trader and businessman, ये जो है वो ट्रांजेक्शन करते हैं, लेन देन करते हैं जो स्मॉल ट्रेडर्स और बिजनेसमैन हैं उनके साथ में। Serving customer not only as bankers but also as friends and adviser, ये जो होते हैं वो कस्टमर्स को जो बोरोवर्स होते हैं उनको फ्रेंड्स और एडवाइज़र की तरह, एडवाइज़र की तरह और फ्रेंड्स की तरह समझाते हैं। Bankers, not only banker, serving जो इनकी serving customer, serving customers not only as banker but also as friend and adviser. ये जो होते हैं Local bankers, ये जो Borrower होते हैं उनको फ्रेंड की तरह और रिलेटिव की तरह इनको एडवाइस देते हैं लोन के बारे में, जो भी इनकी जो कंडीशन होती है उनके बारे में। Providing loan to borrower on the basis of personal information, ये जो है वो लोन प्रोवाइड करवाते हैं on the basis personal information, personal information के आधार पर ही लोन जो है वो प्रोवाइड करवाते हैं। क्योंकि जब इनको वापस रिकवर भी करना होता है कि किसी को पचास लाख का लोन दे दिया पर उसके पास संपत्ति दस लाख की है तो ये तो फिर चालीस लाख के घाटे में चले जाएंगे यदि इसने वापस से हम Local bankers को पैसा नहीं दिया तो। इसीलिए ऐसे पचास लाख की प्रॉपर्टी है तो या तो पचास लाख पचास लाख की देगा या उसे चालीस लाख तीस लाख इतना कम देगा। अब जो आते हैं वो आते हैं Money lenders. Money lenders क्या होते हैं? It is a non traditional sources of credit. ये जो है वो लोन लेने का एक बहुत ही पुराना जो है वो साधन है, नॉन ट्रेडिशनल सोर्स है। They provide loan on the basis of own capital. हमारा कैपिटल जो हमारी इनकम है वो कितनी है उसके आधार पर हमको पैसा देते हैं, हमारे पास कितना जो है हमारी संपत्ति है। They do not accept deposit from the public. ये जो होते हैं डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करते हैं लोगों से, जो कि ये हम देख सकते हैं कि जो गांव में जो लोग होते हैं वो कुछ पैसा उधार देते हैं, बदले में कुछ रख गहने और प्रॉपर्टी के कागजात रखकर ब्याज पर देते हैं पैसे।
They generally provide small personal loan and charge very much high interest rate from their borrower. ये जो है वो क्या करते हैं कि provide small personal loan, loan small personal loan देते हैं और इसमें कोई पेपर वर्क नहीं होता है और इनकी इंटरेस्ट रेट जो होती है वो बहुत ही हाई होती है। और ये जो होते हैं वो Borrower को देते हैं, जो पे लेने आते हैं उनसे हाई इंटरेस्ट ले लेते हैं Borrower से। किससे लेते हैं? Borrower से। They provide loan based on customer property. ये जो है वो लोन प्रोवाइड करवाते हैं जितनी कस्टमर के पास प्रॉपर्टी है उसके आधार पर। मैंने कहा है कि किसी के पास पचास लाख की संपत्ति है तो उसको या तो पचास लाख का ही लोन देंगे या चालीस लाख का देंगे या तीस लाख का, उससे कम देंगे, उससे ज़्यादा नहीं देंगे। They are considered exploitative as their charge high interest rate. ये जो होते हैं वो जो Borrower होते हैं उनका शोषण करते हैं, लोगों का शोषण करते हैं हाई इंटरेस्ट रेट लेकर। अब इन्हीं प्रॉब्लम्स को सुलझाने के लिए, Money lender से, Local bankers से बचने के लिए Selp help group आया है। Self help group, self help group क्या होता है? जो कि आपस में हेल्प करते हैं एक दूसरे की, एक ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। अब सबसे पास से पैसा इकट्ठा करेंगे, सब इस पैसा इकट्ठा करेंगे और इस पैसे को जो है किसी भी पर्सन को, जैसे कि ये पर्सन है इसको पैसे की ज़रूरत है तो ये ले लेगा, और इसमें हाई जो इंटरेस्ट रेट जो होती है वो भी बहुत ही लो होती है Selp help group में। Self help group is small help group, specially women group in rural area who collect their saving. Help self help group जो है वो स्मॉल ग्रुप है, स्मॉल हेल्प ग्रुप है, लोगों की मदद करने का एक छोटा ग्रुप है, स्पेशली वुमेन ग्रुप है ये, जो रूरल एरिया होते हैं गांव, उनमें वुमेन का ग्रुप है जिसमें कि कलेक्ट करते हैं इनकी सेविंग्स को, अपनी सेविंग्स को कलेक्ट करते हैं। Self help group is a group of fifteen to twenty people. Self help group जो होता है वो पंद्रह से बीस लोगों का ग्रुप होता है। Who meet regularly and deposit their saving. ये जो है वो डेली मिलते हैं और अपनी सेविंग को डिपॉजिट करते हैं। Saving can be from twenty five to, और जो इनकी जो पैसे इकट्ठे करते हैं वो पच्चीस से सौ रुपये के बीच में होते हैं। और यदि सौ सौ रुपये इकट्ठे करें और बीस लोगों का ग्रुप है तो भी बहुत से पैसे हो जाएंगे, दो हज़ार पैसे, दो हज़ार रुपये हो जाएंगे, जो कि इनको बहुत ही जो रूरल एरिया में जो औरतें हैं उनको काम में आ सकेंगे। Thus groups charge very low rate of interest on this loan. ये जो होते हैं इन पर जो किसी भी पैसे इकट्ठा करके किसी एक को देंगे तो इनकी जो इंटरेस्ट रेट होती है वो बहुत ही लो होती है। If group is regular saving for one or two year then it's can also take loan from the bank without any collateral. Loan is given in the name of group. यदि ये ग्रुप सेल्फ हेल्प ग्रुप एक या दो साल तक चल जाए तो इनको बैंक जो है वो भी लोन दे देती है विदाउट किसी प्रूफ के, किसी प्रॉपर्टी के कागज़, ज्वेलरी वगैरह, बिना किसी कोलेटरल के जो है वो लोन दे देती है, मतलब बिना कुछ संपत्ति के कागज़ रखे बिना, अगर ये ग्रुप दो साल चल जाए। Most important decision are taken by the member of group. कुछ भी इंपॉर्टेंट डिसीजन जो होता है वो किसके द्वारा लिया जाता है, जो ग्रुप के मेंबर हैं उनके द्वारा। If poor women organize themselves into self help group then bank can provide loan to them without any collateral. ये हमने पढ़ लिया है कि कोई भी वुमेन अपने आप को Selp help group में ऑर्गेनाइज करेगी, कोई भी पुअर जो वुमेन है तो बैंक जो होगा उसको लोन प्रोवाइड करवा देगा विदाउट एनी कोलेटरल, चाहे उसके पास संपत्ति हो या ना हो तो भी इस बैंक जो है वो लोन प्रोवाइड करवा देगा।